कैसे आप आई होप कि आप सभी बढ़िया होंगे आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैमरा सेटिंग के बारे में आज की इस वीडियो में आपको इस सैंसेंग के फॉन के कैमरा सेटिंग बताने वाला हूं वीडियो को end तो देखना वीडियो को बिल्कुल भी skip नहीं करना है और अगर आप मारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो please say चैनल को subscribe करके वैल icon को press कर देना है जिससे कि आपको हर आने वाली वीडियो की notification मिल दी रहे so guys without anyways time let's go start video first of all यहाँ पर camera को open कर लेना है तो यह है simple आपका camera यहाँ से आप photo इस तरीके से shoot कर सकते हैं next यहाँ से अगर आपको यह photo जो है दूर करना है तो यहाँ पर आप इधर के option पर click करेंगे 0.5x तो यहाँ पर यह photo दूर हो चुका है अब आप यहाँ से इस तरीके से photo shoot कर सकते हैं अगर यहाँ से आप इस तरीके से zoom 10x zoom इसमें आपको मिल जाती है तो इस तरीके से आप यहाँ पर 10x zoom करके photo shoot कर सकते हैं next यहाँ से आपको मिल जाता है portrait का option तो पहले यहाँ पर zoom in कर लेते हैं okay तो यहाँ पर portrait का option मिल जाता है आपको तो इस portrait पर click करेंगे और यहां से आप पीछे का बिलर कर सकते हैं, के बल इस पर आप फोकस करेंगे, यहां पर इस तरीके से तो पीछे का बिलर हो जाता है, और यहां से आप फोटो सूट कर सकते हैं, नेक्स यहां से आपको वीडियो का आप्शन मिल जाता है, तो यहां से आप अपने फोन में वीडि का option मिल जाता है night mode का option मिल जाता है और यह food और प्रोनोमा प्रो तो slow motion से आप यहाँ पर slow mode video बना सकते हैं जैसे कि मैंने आप प्लिक किया तो यह मेरी slow mode video बनने वाली तो यह मैंने काफी तेज तेज मैं से हिला रहा हूं तो यह slow motion में video बन चुकी है तो अब हम आपको slow motion video देखाते हैं तो यह slow motion video तो यहाँ पर यह हमारी video चल रही है और यहाँ पर आप देख पा रहा है काफी धीरे-धीरे मेरा finger यहाँ पर हिल रहा है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा तो इस तरीका से आप अपने फण में Suнь लों विडियो बना सकते है नेक्सट यहाँ पर आपको एक मिल जाता है माइक्रो का ऑप्षिन तो इस माइक्रो के आप्षिन में क्या होता है कि आपकी चोटी चीज भी अच्छी तरीके से आप आ जाती है तो यहां से आप इस तरी की सिफ फोटो यहां पर shoot कर सकते हैं इसका पर किया पर आपको setting पर क्लिक करना है और इहां से आपको scan qr code का option मिल जाता जिसे आप qr code भी scan कर सकते हैं अपने camera से next यहां से आपको auto hdr मिल यहां करके रखना है और shooting methods मिल जाते हैं तो इस पर click करना है तो यहां पर आपका soap आम मिल जाता है अगर आप इसे on करके रखते हैं तो आप इस तरह किसे hand को दिखा कर भी अपना photo suit का सकते हैं पर यहां पर प्रेस बॉलिम की तो इससे क्या होता है अगर आप कोई फोटो शूट करेंगे आप तो यहाँ पर आपका वोटर मार्क आ जाता है इस तरी के सच कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं तो इस तरी के आपके फोन में वोटर मार्क आ जाता है नेक्स्ट यहाँ से आपको और सेटिंग पर जाते हैं तो यहाँ से आपको और नीचे सूट करते हैं तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे तो दो सेकंड पांच सेकंड दर सेकंड जो भी आप टाइम लगाना चाहते हैं और यहाँ पर आप क्लिक करते हैं आपका फोटो दो सेकंड बार सूट हो जाता है पर आप दूर से फोटो सूट करते हैं तो यह सेटिंग आते हैं से यह और न करने इस तरी के से तो इस तरी के से आपका ये काफी बढ़िया filters आते हैं इसमें और ये काफी change कर देते हैं तो इस तरी के साफ ये settings use कर सकते हैं अपने phone में तो I hope कि आपको video फ़संद आया होगा तो आज की इस video में इतना है मिलते एक next interesting video के साथ